कमांडो कमांडो टू के बाद फिल्म डारेक्टर वपुल अम्रित लाल शा कमांडो थ्री को लेकर आप सभी के बीच आ गए हैं जिहां वेल यह तो आप सभी जानते हैं कि कमांडो थ्री कल रिलेस हो चुकी है बदादे फिल्म की कहानी धर्म के नाम पर चुली आतंग बाद पर आधारित है कहानी में हिंदू मुस्लिम के बीच विवाद फर्जी पास्पोर्ट देश को खत्म करने की धर्म परिवर्तन देश पर हमला करने का खत्रा साथी दूर दराजिला को में शिपे आतंग की और दे वाजनरेशन ऐसे मुद्दो को काफी इंट्रस्ट के साथ देखना पसंद करती है तो चलिए आज हम अपने इस खास रिपोर्ट में आपको दिखाते हैं कमांडो 3 के बारे में क्या कहना है आम जनता का क्या है उनका पाब्लिक रिव्यू कैसी लगी उनको कमांडो 3 तो चलि था जो कमांडो 3 का जो हीरो है वो जाता है लंडन और आतंगवादी को पकड़ के लाता है तो एक देखने लाइक सीन था बहुत दबरदस्त सब लगबक सभी एक्टर एकटर दबरदस्त परफोर्मेंस दिये सभी एकदम अच्छा लग रहा था सभी का मुवी देखके बहुत अच्छा लगा थेंक्यू फाइव श्टार थीक है इतना अबलब इतनी नहीं जमी जितना सूर्थ है पिच्छा में है तो एक्शन ही लेक अच्छी थी थी थोड़ी दे मुदब टैरिस्ट के उपर है वह हिंदू मुस्लिम का करते है तो जड़ा अच्छा नहीं लगता है इस अच्छी मूवी लेगी उसका कॉनसा बहुत अच्छा है क्योंकि उसकी जो एंड़ आता है ना तो बंदा कूर्ची से बन जाता है उसक अच्छा कुछ और होई नहीं सकता था इस तरही कि उसमें एक देशभक्ति का जजबा दिखाया ना लगता है कि अरे आधित्स अमेजिंग कमांड़ और 1 और 2 के मुकाबले मुझे मुझे कमांड़ 3 बहुत बैस मुवी लगी है अधित्य दतने इस वेरी गूड डारेक्श अधाश अर्मा की एक्टिंग जहां पर अपने डायलोग जिस तरही की बहुत अच्छी से बोले दूसरी लें लिए उसका नाम मुझे याद नहीं लिए वेरी गूड एक्टर तो बिलेन ने भी अपना ने क्यरक्टर को पूरा जर्सिफाई किया मतलब लगा है कि हाँ एक वड़ा जो और होता है उसने पूरा कनेक किया है पूरी स्टाइट सेलीक एंट तक गान समसादा है निए एकी सॉंग है तो वह इत्स में वेरी गूड संग और सौंग के जरूवत भी निए लिए इस सब से स्टोरी है उसके सब से लगता निए उसमें सौंग होना चाहिए ह वह बहुत ही बढ़ी मुवी है बहुत इच्छी मूवी है अलो बेस्ट एक्टिंग यह थी बहुत ही बहुत ही बाड़ा ग्रेट मैसेज है पबलिक मैसेज है सबको देखने चीह है और इसके बारे में सोचना चाहिए, बिचार करना चाहिए, फिर कोई डिसीन आ लेना चाहिए. आप आप सोच बदलना चाहिए, बदलेगी ही, जब सोच बदली तक ही देश बदलेगा. सबसे पहले बुरा पार्ट बता हूं अच्छा पार्ट बता हूं कि पिचर ने जो मैसिज दिया है कि भारत में हिंदू भी रहते हैं मुस्लिम भी रहते हैं सिख इसाय क्रिश्टन जो भी है सभी को मिल जूल के रहना चाहिए क्योंकि यह सभी का है इस देश के ऊपर किसी एक का अधिकार निया जब भारत उनिस सो सेंटालिस में आजाद हुआ था तो सभी ने अपने इस देश को आजाद कराने के लिए फून भाया था तो यह किसी का भी नहीं कि एक किसी हिंदों का यह देश सभी का और यह एक अच्छी मैसेज देटे कि हिंदो और मुस्लियों को साथ आके एक साथ आगे बढ़ना चाहिए और देश को आगे बढ़ना चाहिए कि परफॉर्मेंस की बात करए नो सबी नहीं और सीखेसे लगे अक्शन बहुत गजब का आप एक कि फायटओ किना साथ है नजिए फोर स्टार्ट देंगे अब जो बुरा पॉइंट है वो देख लो भाई तो गरा पॉइंट यह कि आज इंडिया के अंदर जितने भी पहलवान है जितने भी रेसलर है मैडल लेकर रहे हैं वह हरियाना से और अरियाना की जो पहलवान ने उन चाहिए कि अर्याना के पहलोण इस देश की आन बां शान है और उनको इस तरीके से गलत तरीके से प्रजेंस करें सिर्फ हीरो की इंटरी दिखाने के लिए डूपके मर जाना चाहिए पिच्चर अच्छी बनाएं नो डाउट लेकिन ये गलत मैसिस मजदो अर्याना के पहलवान है इसी कार इंडिया का सीना और चोड़ा हो जाता है क्योंकि वह इंडिया को मैडल लागे देते हैं और आप उनको गलत तरीके से दिखाते हैं उर्यों की इंट्री के लिए भाई पर वह इंच्छो पहलों की क्यों मलब तुम घटी खराब कर रहे हो जो देश को मैडल लागे दे रहे हैं क्या सोच जाएगी सभी किसी लड़की की इजद पर आ चाते तो अर्याना के पहलोंड खड़े हो जाए हैं घंट्यू जोला है कैसे लगी कमडर तरी आपको बहुत अच्छी फिल्म है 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 अच्छी फिल् सबसे बढ़िया मुझे तीन लग रहा है किकि एक्षन सबसे ज्यादा इसमें है और जहां ज़रूवत है वहां पर डालने की कोशिश लिए पहीं ज्यादा उसे ज़रूत नहीं है नेक्स्ट नाई लाइब टेक से इंदु की रिपोर्ट